जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। तो जितने भी दोस्त इंडियन आर्मी अग्निवीर 2024 की तैयारी करें उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जीके जीएस प्रैक्टिस सेशन आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे चल रहा है दोस्तों। तो आप लोग जुड़ जाएगा, सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अभी तक अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको रोजाना शाम के सात बजे इस तरह का जीके जीएस प्रैक्टिस सेशन मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम या WhatsApp group से जुड़ सकते हैं, जो कि लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। चलिए दोस्तों टॉप थर्टी क्वेश्चन है और आप लोगों ने सभी क्वेश्चन अटेंड करने और अपना स्कोर जो बताया कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, आपका कितना स्कोर रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? दस मार्च को, बीस फरवरी को, उनतीस अप्रैल को या फिर इक्कीस मार्च को, या फिर इक्कीस मार्च को। प्यारा सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन आपका क्या है कि when is international dance day celebrated? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, क्या होगा? उनतीस अप्रैल को जो क्या होगा आपका मनाया जाता है, क्या नृत्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन का आपका है क्वेश्चन आपका सेकंड है। क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है कि डॉक्टर सी वी रमन को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? डॉक्टर सी वी रमन को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ इकतालीस में, उन्नीस सौ इक्यावन में या फिर उन्नीस सौ इकसठ में? सभी साथी इसका आंसर करेंगे और सेशन को लाइक शेयर करते रहेंगे। क्या होगा राइट आंसर क्या? डॉक्टर सी वी रमन को किस वर्ष जो कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो नाइनटीन थर्टी में, जो कि आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन जो कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन दोस्तों क्या है कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? Mahatma Gandhi, Nehru, Indira Gandhi, doctor S Radhakrishnan. Doctor S Radhakrishnan. तो राइट आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन क्या है कि who was the first Indian to receive the Bharat Ratna? तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन, जो कि क्या होगा आपका ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को जो कि सर्वप्रथम कब दिया गया था दोस्तों? उन्नीस सौ चौवन में, आप लोग याद रखेंगे उन्नीस सौ चौवन में इनको क्या दिया गया था? भारत रत्न दिया गया था। तो आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अल्लामाटी अलमाटी डैम किस नदी पर स्थित है? अलमाटी डैम किस नदी पे स्थित है? कृष्णा नदी पे, गोदावरी नदी पे, तुंगभद्रा नदी पे या मलप्रभा नदी पे? दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताया करिए आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, क्योंकि इसमें कुछ भी सुधार करने वाला होगा तो हम सुधार जरूर करेंगे। अलमाटी डैम किस नदी पर स्थित है? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? कृष्णा नदी पे स्थित है। क्या होगा? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर रहेगा। आप लोगों के दोस्तों फीडबैक का हमें इंतजार रहता है, तो आप लोग फीडबैक अपना जरूर दिया करिए। क्या है कि अलमाटी डैम किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर रहेगा कृष्णा नदी पे स्थित रहेगा। कृष्णा नदी कहाँ पे दोस्तों? कर्नाटक में। आप लोग याद रखेंगे कर्नाटक में जो कि आपका यहाँ बांध स्थित है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number five. Question number पाँच दोस्तों क्या कह रहा है कि ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय म्यूजिक जो कि निर्देशक कौन थे? ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले जो कि पहले भारतीय म्यूजिक निर्देशक कौन थे?
Anu Malik, A R Rahman, Bappi Lahiri या फिर सलील चौधरी, या फिर Salil Chowdhury. First Indian music director to win the Oscar award. आप लोग इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन राइट आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर रहेगा ए आर रहमान, जो कि आपका ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि रूसी क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? रूसी क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? 1916 में, 1919 में, 1918 या फिर 1917 में, या फिर 1917 में। सभी साथी एक बार इसका आंसर करेंगे और सेशन को लाइक शेयर भी करते रहेंगे। रूस रूसी क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो राइट आंसर रहेगा 1917। 1917 जितने भी आंसर कर रहे हैं उनका सभी का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? ऋषिकेश मुखर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी या फिर शरद चंद्र चटर्जी। सभी साथी इसका आंसर करेंगे। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो यहाँ पे राइट आंसर सभी को पता होगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्या होगा आपका? Bankim Chandra Chatterjee is the right answer, option number B. Next question पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है कि यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन है, तो आप लोगों ने वीडियो में अंतर जरूर बने रहेगा और अपना स्कोर जरूर बताएगा कितना आप लोगों ने सही किए हैं। क्या होगा कि यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तुर्की को कहा जाता है, जर्मनी को कहा जाता है, कनाडा को या फिर ऑस्ट्रेलिया को, या फिर ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। सभी साथी इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर एट्थ का। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है? Who is called the patient of Europe? Turkey, Germany, Canada या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो राइट आंसर आपका टर्की आपका करेक्ट आंसर रहेगा। Turkey is the right answer, option number A. Next question है कि भारत का लौह पुरुष के नाम से कौन जाना जाता है? भारत का लौह पुरुष के नाम से किससे जाना जाता है? पंडित नेहरू को, सुभाष चंद्र बोस को, सरदार पटेल को या फिर भगत सिंह को, या फिर भगत सिंह को। प्यारा सा दोस्तों क्वेश्चन आपका सिंपल सा है, सभी साथी इसका आंसर करेंगे कि भारत का लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो Sardar Patel is the right answer, option number C. तो जितने भी साथी ऑप्शन सी को कर रहे हैं उनका सभी का करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान समय में डब्ल्यू टी ओ के मुख्य सदस्य देश हैं, कितने देश हैं? सॉरी डब्ल्यू टी ओ के जो कि कितने सदस्य देश हैं, क्या उसका पूरा फॉर्म क्या होगा? तो आप लोग याद रखेंगे विश्व व्यापार संगठन, विश्व विश्व व्यापार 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 संगठन, आप लोग याद रखेंगे संगठन, इसका पूरा नाम है डब्ल्यू टी ओ का, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ का जो कि क्या है आपका पूरा नाम है विश्व व्यापार संगठन, जो कि इसके वर्तमान में सदस्य देश कितने हैं? एक सौ चौंसठ है, एक सौ अड़सठ है, एक सौ पैंसठ है या एक सौ बासठ है या फिर एक सौ बासठ है। तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा एक सौ चौंसठ, यानी कि ऑप्शन ए क्या होगा, करेक्ट आंसर रहेगा। टोटल दोस्त <clears throat> देश कितने हैं? एक सौ चौंसठ, जो कि क्या है इसके सदस्य देश हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से निम्न में से कौन सा एक देश मित्र राष्ट्रों में शामिल था? मित्र के देशों में राष्ट्र में शामिल था इंग्लैंड, America, Japan. निम्न में से कौन सा एक देश मित्रों मित्र राष्ट्रों में शामिल था? मित्र राष्ट्रों में शामिल था इंग्लैंड, अमेरिका, जापान या फिर उपरोक्त सभी। सभी साथी इसका आंसर करेंगे। राइट आंसर क्या रहेगा? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर रहेगा आपका ऑल ऑफ एबव, यानी कि उपरोक्त सभी, यानी कि इंग्लैंड भी शामिल है, अमेरिका भी है, जापान भी, यानी कि आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने, मदन मोहन मालवीय ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने या फिर महात्मा गांधी ने, या फिर महात्मा गांधी ने। सभी साथी इसका आंसर करेंगे कमेंट बॉक्स में और सेशन को लाइक सभी करते रहेंगे। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? मदन मोहन मालवीय ने की थी, ट्रिपल एम ने की थी, आप लोग याद रखेंगे। ट्रिपल एम ने जो कि क्या की थी, जो कि आपके क्या है, बी एच यू की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड़प्पा नगर की खोज किसने की थी? हड़प्पा नगर की खोज किसने की थी? Who discovered Harappa city? Ravindra Singh Bisht, A G Majumdar, Dayaram Sahni या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर रहेगा कि हड़प्पा नगर की खोज किसने की थी? तो दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी क्या होगा आपका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? Who give the slogan do and die, do and die? Bhagat Singh, Lal Bahadur Shastri, Mahatma Gandhi, doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar. तो राइट आंसर क्या रहेगा? सभी साथी इसका आंसर करेंगे। राइट आंसर रहेगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन बीजिंग ओलंपिक 2008 का स्वर्ण पदक जीता है? कौन जो कि बीजिंग ओलंपिक 2008 का स्वर्ण पदक जीता है? अभिनव बिंद्रा, रविंद्र कुमार, अखिल कुमार या फिर सतपाल, या फिर सतपाल। सभी साथी इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर जो कि क्या है 15, जो कि आपके जीके के दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पे आज समाप्त हुए। अब स्टार्ट होंगे जीएस, जीएस के क्वेश्चन, जीएस के क्वेश्चन आपके स्टार्ट होंगे। तो आप लोग इसका आंसर करेंगे। राइट आंसर रहेगा Abhinav Bindra is the right answer, option number A. Option क्या होगा? ए करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आपके जीएस के क्वेश्चन स्टार्ट हैं। आपके पंद्रह नंबर, पंद्रह क्वेश्चन जो कि जीके के रहते हैं, पंद्रह आपके जीके के और पंद्रह आपके जीएस के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो कि आपका सोलह है, क्या है कि विद्युत बल्ब के अंदर कौन सी गैस भरी होती है? जीनॉन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या फिर ऑर्गन। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा कि विद्युत बल्ब के अंदर जो कि ऑर्गन गैस भरी रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि आधुनिक आवर्त सारणी के नियम का प्रतिपादन किसने द्वारा किया गया? आधुनिक आवर्त सारणी के नियम का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? मोस्ले के द्वारा, अरस्तु के द्वारा, बेंजामिन के द्वारा या फिर मेंडलीफ के द्वारा, या फिर मेंडलीफ के द्वारा। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, तो आप लोग वीडियो में अंतर जरूर बने रहिएगा और आप लोगों ने स्कोर जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। क्या होगा आपका कि आधुनिक आवर्त सारणी के नियम का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? तो मेंडलीफ के द्वारा किया गया है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोमबत्ती रासायनिक, मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करती है? मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करती है? प्रकाश ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा में या फिर ध्वनि ऊर्जा में, या फिर ध्वनि ऊर्जा में। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा कि मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को जो कि किसमें बदल परिवर्तित करती है, तो आपका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा प्रकाश ऊर्जा में। आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए या लाइट इन लाइट एनर्जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरा विद्युत ऊर्जा का क्या होता है? हीरा विद्युत ऊर्जा का होता है, बताना है आपको क्या होता है। अर्धचालक होता है, सुचालक होता है या कुचालक, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। हीरा विद्युत ऊर्जा का क्या होता है? अर्धचालक होता है, सुचालक होता है, कुचालक होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर रहेगा आपका इंसुलेटर। आपका राइट आंसर रहेगा इंसुलेटर, यानी कि कुचालक is the right answer option number C. Next question है आपका कि किस धातु को रणनीतिक धातु कहते हैं? किस धातु को रणनीतिक धातु कहते हैं? टाइटेनियम को, लिथियम को, बोरॉन को या फिर हाइड्रोजन को, या फिर हाइड्रोजन को। सभी साथी इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। राइट आंसर क्या रहेगा कि किस धातु को रणनीतिक धातु कहते हैं? तो titanium is the right answer option number A. तो जितने भी साथी ऑप्शन ए को कर रहे हैं सभी साथियों का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है कि टेटनस शरीर का कौन सा अंग प्रभावित करता है, आपको बताना है। Which part of the body is affected by tetanus? छोटी आंत, यकृत, तंत्रिका तंत्र या फिर मेरुदंड को, या फिर मेरुदंड को। तो राइट आंसर क्या रहेगा कि टेटनस शरीर के कौन सा अंग को प्रभावित करता है? तो आपके तंत्रिका तंत्र को जो कि क्या करता है, प्रभावित करता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, nervous system is the right answer. Next question दोस्तों है कि पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? छोटी आंत में, आमाशय में, मस्तिष्क में या फिर मेरुदंड में, या फिर मेरुदंड में आपको इसका आंसर करना रहेगा। पिट्यूटरी ग्रंथि जो कि कहाँ पर स्थित होती है, कहाँ पे स्थित होती है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी ब्रेन में स्थित होती है, यानी कि आपके मस्तिष्क में स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेटिंग और बेस्ट की खोज जो ने किसकी खोज की थी? बेटिंग और बेस्ट ने किसकी खोज की थी आपको बताना है। ने किसकी खोज की थी, किसकी किसकी खोज की थी आपको बताना है। तड़ित चालक की, तड़ित चालक की, इंसुलिन की, पेनिसिलिन की या फिर टेलीविज़न की, या फिर टेलीविज़न की। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा कि बैंटिंग और बेस्ट ने किसकी खोज की थी? तो आपके यहाँ पे क्या होगा, पेनिसिलिन, आपका insulin is the right answer. Option क्या होगा, बी करेक्ट आंसर रहेगा, इंसुलिन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है? घुलनशील नहीं है vitamin K, vitamin C, vitamin D या फिर विटामिन ए। सभी साथी इसका आंसर करेंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा option number B, vitamin C, जो कि क्या है, वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है, वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका पच्चीस। क्वेश्चन क्या है, आ, किसे किसे आधुनिक वर्गिकी का पिता कहा जाता है? किसे आधुनिक वर्गिकी का पिता कहा जाता है? लीनियस को, थियोफ्रेटस को, पाल मुलर को या फिर अरस्तु को, या फिर अरस्तु को। सभी साथी इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या रहेगा? किस आ, किसे आधुनिक वर्गिकी का पिता कहा जाता है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पे रहेगा दोस्तों Linnaeus. Option A is the right answer. Option A क्या होगा, करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? What is the name of the <clears throat> name of vitamin E?
कैल्सीफेरॉल, रेटिनॉल, टेकोफेरॉल या फिर एस्कॉर्बिक एसिड या फिर एस्कॉर्बिक एसिड। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टेकोफेरॉल। आपका राइट आंसर रहेगा option number C. Option C जितने भी राइट आंसर करेंगे उनका सभी करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पित्तरस का पीएच मान कितना होता है? पित्तरस का पीएच मान कितना होता है? What is the value pH value of bile juice? Seven point four, seven point seven, eight point four या फिर six point four, six point five. तो यहाँ पर राइट आंसर है पित्तरस का पीएच मान दोस्तों सेवन पॉइंट सेवन यानी कि सात दशमलव सात होता है, यानी कि ऑप्शन क्या होगा? बी करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी एट। क्वेश्चन है कि निम्न में से मीथेन का सही सूत्र है। निम्न में से आपको बताना है कि मीथेन का सही सूत्र क्या है, एन ए या फिर N A two C O three या फिर सी एल थ्री या फिर सी एच फोर या फिर सी एच फोर। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा कि मीथेन का सही सूत्र है दोस्तों C H four. C H four is the right answer option number D. Next question है कि दाब बढ़ने पे, दाब बढ़ाने पर बर्फ़ का गलना, गलनांक क्या होता है? दाब बढ़ाने पर बर्फ़ का गलनांक क्या होता है? घटता है, बढ़ता, बढ़ता है या फिर घटता है या फिर अपरिवर्तित रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या रहेगा कि दाब बढ़ाने पर क्योंकि बर्फ़ का गलनांक क्या होता है तो आपका यहाँ पे घटता है, गलनांक क्या होगा? घटता है। ऑप्शन क्या होगा? बी करेक्ट आंसर होगा, डिक्रीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दालें एक किसका अच्छा स्रोत है? दालें एक अच्छा किसका स्रोत है? विटामिन का, प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट्स का या फिर वसा का। तो आप लोगों ने इसका आंसर होमवर्क में करके देना है, ऑफलाइन कमेंट करके, और वीडियो बताइएगा आपको कैसी लगी। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।